नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel new ideas YT में। काफ़ी सारे साथियों की डिमांड थी कि जो UPPCL में वैकेंसीज आई हुई हैं Assistant Accountant की, उनकी क्लास कराई जाए, उनकी क्लास शुरू की जाए। तो आज हम आपकी रिकमेंडेशन पर UPPCL Assistant Accountant की क्लास स्टार्ट कर रहे हैं। अब देखना यह है कि आप लोग कितना सपोर्ट करते हैं। मैं आपको इस वीडियो में जो आपका एग्ज़ाम हुआ था 2019 में, यानी कि जो आपका ओल्ड paper है, मैं उसको सॉल्व कराऊंगा स्टेप बाय स्टेप, और मैं आपको हर एक क्वेश्चन को समझाने का प्रयास करूंगा। सो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ में शेयर कीजिए, क्योंकि आपके सपोर्ट के कारण ही सीरीज को हम कंटिन्यू रख पाएंगे। सो आइए देखते हैं इस सेशन का पहला क्वेश्चन। तो जो पहला क्वेश्चन है वो आपका संबंधित है एम एस वर्ड से। आपको यहाँ पर दिया गया है कि with respect to Microsoft Word documents which of the following statement is false. जो आपको यहाँ पर कथन दिए गए हैं, अगर हम माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की रिस्पेक्ट में देखें तो इनमें से ऐसा कौन सा कथन है जो कि गलत है। तो पहला दिया गया है footers help users to repeat content at the bottom of every page, कि जो फुटर होता है, फुटर की हेल्प से जो भी आपका कंटेंट होता है वो प्रत्येक पेज में बॉटम यानी कि नीचे साइड में दिखता है। तो बिल्कुल बात सही है कि अगर आप फुटर का यूज़ करते हैं तो उस केस में जो भी आप लिखेंगे कंटेंट वो हर एक पेज में रिपीट होता है, ठीक है। Then इसके बाद जो हेडर होता है, headers help users to repeat content at the top of every page. तो बिल्कुल सही है, जो आपका हेडर होता है उसका जो कंटेंट होता है वो एवरी पेज यानी प्रत्येक पेज के टॉप में दिखाई देता है, बात सही है। Page numbers can appear either at the top और the bottom of every page. जो पेज नंबर है या तो पेज के टॉप में या फिर पेज के बॉटम में दिखाई देता है, बिल्कुल सही है। लेकिन a single document can not have both Roman and Arabic numerals as page numbers. कहने का मीन्स ये है कि आप एक सिंगल डॉक्यूमेंट में रोमन और अरबिक दोनों ही नंबर को as a page number use नहीं कर सकते हैं, जबकि आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो इस वजह से जो आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ है ये एक रॉन्ग स्टेटमेंट होगा, यानी कि फॉल्स स्टेटमेंट होगा। तो इसमें क्या आ जाएगा, option number four. Question number next, which of the following statements related to the C language is false. इनमें से ऐसा कौन सा कथन है जो सी लैंग्वेज की दृष्टि से गलत है। तो every function definition must have a return statement, कि जो भी प्रत्येक फंक्शन को आप डिफाइन करते हैं तो फंक्शन को डिफाइन करते समय आपको उसमें रिटर्न स्टेटमेंट का यूज़ करना ज़रूरी होता है। तो ऐसा नहीं है, क्योंकि ये डिपेंड करता है कि जो आप फंक्शन डिफाइन कर रहे हैं क्या उस फंक्शन को जहाँ से कॉल किया गया है वहाँ पर कोई वैल्यू रिटर्न करनी है। अगर कोई वैल्यू रिटर्न करनी होती है, वापस करनी होती है, तो उस केस में हम लोग रिटर्न स्टेटमेंट का यूज़ करते हैं। कंपलसरी नहीं है कि आपको रिटर्न का यूज़ करना ही होगा। तो इसमें क्या जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। जबकि आपको यहाँ पर एक टर्म दिख रहा होगा second option, the parameter value used to call a function are called actual parameters. तो बिल्कुल सही है, जब भी आप लोग फंक्शन को कॉल करते हैं तो फंक्शन को कॉल करते समय जो भी आप वैल्यूज़ पास करते हैं, जो भी पैरामीटर पास करते हैं, उसको हम बोलते हैं एक्चुअल पैरामीटर्स। तो ये बात सही है। Functions prototype specify a function name, return type and parameters, तो बिल्कुल सही है। जो फंक्शन का प्रोटोटाइप होता है ये डिक्लेयर करता है कि जो आपने फंक्शन क्रिएट किया है उसका नाम क्या है, जो फंक्शन है वो किस टाइप की वैल्यू को कंटेन करेगा, किस टाइप की वैल्यू को उसमें वो एक्सेप्ट करेगा। Then इसके बाद जो फंक्शन है वो किस टाइप की वैल्यू को रिटर्न करेगा जहाँ से उसको कॉल किया गया था, ठीक है। Then इसके बाद तो ये भी आपका सही हो जाएगा। अब फंक्शन में and may not return a value, तो बिल्कुल सही है। जो फंक्शन है वो कोई वैल्यू रिटर्न कर भी सकता है और नहीं भी कर सकता है। तो इस केस में जो आपका सेकेंड, थर्ड और फोर्थ ये तीनों ऑप्शन सही हैं, जबकि जो पहला वाला है ये गलत हो जाएगा। क्योंकि आपको यहाँ पर उसी ऑप्शन को टिक करना था जो गलत है, तो इस केस में आपका जो ऑप्शन नंबर वन है वो सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, यदि सी भाषा में वेरिएबल की भंडारण क्लास को रजिस्टर के रूप में निर्दिष्ट किया गया हो तो इस, इस पर निम्न में से कौन सा ऑपरेटर लागू नहीं किया जा सकता है? ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में कई बार आ चुका है, खासकर ओ लेवल में। तो मैंने आपसे हमेशा एक ही बात कही है कि जो आपकी सी लैंग्वेज है उसमें आपकी चार टाइप की स्टोरेज क्लास होती हैं, जिनमें से पहली है ऑटो जो कि बाय डिफ़ॉल्ट होती है, दूसरी होती है रजिस्टर, ठीक, रजिस्टर, एंड तीसरी होती है स्टैटिक, एंड जो चौथी है वो आपकी होती है एक्सटर्न। तो जो आपकी ऑटो स्टोरेज क्लास है ये बाय डिफ़ॉल्ट होती है, जबकि जो आपकी रजिस्टर स्टोरेज क्लास है इसके साथ में हम लोग एंड ऑपरेटर जिसको बोलते हैं एम्परसेंड, इसका यूज़ नहीं कर सकते हैं। तो ये आपको ध्यान रखना है। तो इसमें क्या जाएगा option number third. Question number next, what is the full form of CMOS which is a computer chip responsible for storing setting of a computer system. जो सीमोस है इसका फुल फॉर्म क्या होता है आपको मालूम होना चाहिए कि जो सीमोस है वो एक कंप्यूटर चिप है जो कि कंप्यूटर सिस्टम की सेटिंग को स्टोर करने के लिए जिम्मेदार होती है। तो जो आपका सीमोस है इसका फुल फॉर्म आपको बताना है। तो जो सीमोस है इसका फुल फॉर्म होता है कॉम्प्लीमेंट्री मेटल ऑक्साइड सेमीकंडक्टर, और मैंने आपको इसके बारे में एक लगभग तीन मिनट की वीडियो प्रोवाइड कराई है। अगर आपने उसको नहीं देखा है तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, तो आपको वहाँ से समझ में आ जाएगा। एक आपका होता है बायोस, क्या होता है बायोस, और इसका फुल फॉर्म भी आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो जो बायोस है इसका फुल फॉर्म होता है बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम, तो ये आपको ध्यान रखना है। Question number next and that is fifth, which of the following operations adds content from the clipboard to your Word, Word document. इनमें से ऐसा वो कौन सा ऑपरेशन है जिसके थ्रू जो क्लिप बोर्ड में कंटेंट होता है उसको आपके वर्ड डॉक्यूमेंट में उसको आप ऐड कर सकते हैं? तो वो आपका होता है पेस्ट। क्या होता है? पेस्ट। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है, फॉर एग्जांपल आपके पास एक कंटेंट है, ठीक है, आप इस कंटेंट को कॉपी करते हैं, तो जब आप इसको कॉपी करते हैं कंट्रोल सी से, तो उस केस में जो कंटेंट है ये क्लिप बोर्ड एक ऑप्शन होता है, एक बोल सकते हैं कि एक मेन्यू होता है, मेन्यू नहीं बोलेंगे इसको हम, जो एक क्लिप बोर्ड है ये एक आपका टूल होता है जहाँ पर उस कंटेंट को जो आपने कॉपी किया है उसको टेम्परेरी स्टोर कर दिया जाता है। देन इसके बाद जब भी आपको उस कंटेंट को कहीं पर यूज़ करना होता है तो उसके लिए आप करते हैं कंट्रोल we, तो उस केस में जो कंटेंट है जो कि क्लिप बोर्ड में स्टोर था वो वहाँ पर पेस्ट हो जाता है। तो इसमें क्या आ जाएगा? Option number second paste. Question number next, what is the size of the source port in a TCP header? जो आपका टीसीपी हेडर है उसमें सोर्स पोर्ट का साइज क्या होता है? तो जो आपका सोर्स पोर्ट है ये आपका होता है 16 बिट का। कितना होता है? 16 बिट का। एक आपका होता है डेस्टिनेशन पोर्ट, कौन सा? डेस्टिनेशन पोर्ट, तो वो भी आपका 16 बिट का होता है। जो सोर्स पोर्ट है ये डिफाइन करता है, ये स्पेसिफाई करता है कि जो सोर्स, जो सेंडर है उसका पोर्ट नंबर क्या है, जबकि जो डेस्टिनेशन होता है, डेस्टिनेशन पोर्ट होता है, ये डिफाइन करता है कि जो रिसीवर है वो किस पोर्ट नंबर का यूज़ कर रहा है। तो ये आपको ध्यान रखना है। तो इसमें क्या जाएगा? 16 बिट्स। ध्यान दीजिए बिट्स होता है, बाइट्स नहीं होता है, ठीक है, क्योंकि अगर आप लोग 16 बिट्स को चेंज करेंगे बाइट में तो ये आपका आएगा 2 बाइट। अगर यहाँ पर लिखा गया होता 2 बाइट तो ये आपका सही होता, क्योंकि आपको यहाँ पर ऑप्शन में दिया गया 16 बिट, तो इस केस में आप लोग यहाँ पर 16 बिट्स को टिक करेंगे। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, सी भाषा में निम्नलिखित में से किसका उपयोग डेटा प्रकार या वेरिएबल के भंडारण आकार का पता लगाने के लिए किया जा सकता है? जो सी लैंग्वेज में जो भी आपके डेटा टाइप्स हैं, जो वेरिएबल्स हैं, आप ये चेक करना चाहते हैं कि जो डेटा टाइप है, जो वेरिएबल है, उसका साइज कितना है, तो उसके लिए आप क्या यूज़ करेंगे? तो उसके लिए आप यूज़ करेंगे साइज ऑफ। तो साइज ऑफ जो है इसकी हेल्प से आप लोग किसी भी वेरिएबल या किसी डेटा टाइप की जो आकार है उसको आप चेक कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल आप चेक करना चाहते हैं कि जो आपका वन है, जो वन है ये कितना आकार, वो कितना मेमोरी कंज्यूम करेगा, तो इसके लिए आप यहाँ लिख सकते हैं साइज ऑफ एंड ब्रैकेट के अंदर आप चाहें तो जो आपका वेरिएबल है आप उसको यहाँ ले सकते हैं, अगर आप चाहें तो आप इस वैल्यू को यहाँ पर पास कर सकते हैं। तो इस केस में बता देगा आपको कि जो ये वन है ये टू बाइट मेमोरी कंज्यूम करेगा, क्योंकि जो आपका वन है ये एक इंटीजर नंबर है। अगर लिखा होता कोई करेक्टर तो वो आपका कंज्यूम करता है वन बाइट। तो ये आपको ध्यान रखना। मैंने आपको सी लैंग्वेज पर भी पढ़ाई हुई है चैप्टर वाइज, तो आपको यहाँ पर पूरी एक एक चीज़ को समझाने का प्रयास किया है। और ध्यान दीजिएगा जो आपका साइज ऑफ है, वाइड है, कॉन्स्ट है और टाइप डेफ है, ये आपके चारों कीवर्ड भी हैं। और आपको ये मालूम होना चाहिए कि जो आपकी सी लैंग्वेज है उसमें आपके टोटल 32 कीवर्ड होते हैं। आपको बताना है कि जो सी लैंग्वेज है उसको किसके द्वारा और कहाँ पर डेवलप किया गया था। Question number next and that is eighth.
निम्नलिखित में से किस नेटवर्क टोपोलॉजी में किन्हीं भी दो नोड्स के बीच में संचार बहुत तेज है? रिंग, बस, मेस या फिर स्टार। तो बिल्कुल सही है, जो आपकी मेश टोपोलॉजी होती है उसमें जो कम्युनिकेशन होता है दो नोड्स के बीच में, दो कंप्यूटर्स के बीच में, वो सबसे फास्ट होता है। अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा कि मेश में ही सबसे फास्ट कम्युनिकेशन क्यों होता है, तो इसका मैं आपको एग्जांपल देने का प्रयास करता हूँ। फॉर एग्जांपल आपके पास चार पीसी हैं, ये आपका पीसी वन है, मैं यहाँ पर नेम ले देता हूँ वन टू थ्री फोर। आपको पीसी वन से पीसी थ्री में डेटा को सेंड करना है, तो उस केस में क्या होगा, फॉर एग्जांपल आपने इन पीसीज को, इन कंप्यूटर्स को आपने रिंग की, रिंग की फॉर्म में आपने इनको कनेक्ट करके रखा हुआ है। तो इस केस में क्या होगा, जो डेटा है वो पहले वन से टू पे आएगा, फिर टू से थ्री पे आएगा। तो इस केस में आपने यहाँ पर देखा कि जो टाइम है डेटा ट्रांसफ़र का वो ज़्यादा है, क्योंकि पहले वो वन से टू में आया है, फिर टू से थ्री में आया है। तो इस केस में जो डेटा का कम्युनिकेशन है वो थोड़ा स्लो है। लेकिन अगर आपने इन्हीं कंप्यूटर्स को, एक कंप्यूटर ये, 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 अगर आपने इन्हीं कंप्यूटर्स को as a mesh topology connect किया हुआ है, तो इस केस में क्या होगा, फॉर एग्जांपल ये पी सी वन है और ये पी सी थ्री है, तो इस केस में आप वन से थ्री में डेटा को ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, तो इस केस में जो ये डेटा है ये डायरेक्ट वन से थ्री में ट्रांसफ़र हो जाएगा, क्योंकि जो आपका मेश टोपोलॉजी है इनमें जितने भी कंप्यूटर्स होते हैं, जितने भी नोड्स होते हैं, वो आपस में एक दूसरे से कनेक्ट होते हैं। कहने का मतलब क्या है, कहने का मतलब ये है कि हर एक नोड प्रत्येक नोड से कनेक्ट होती है। तो इसी वजह से जो आपका मेश टोपोलॉजी है इसमें डेटा बहुत ही फास्ट ट्रांसमिट होता है, हम बोल सकते हैं फॉरवर्ड होता है, और ये सबसे रिलायबल यानी कि विश्वसनीय टोपोलॉजी भी है, और साथ ही ये सबसे ज़्यादा एक्सपेंसिव भी है क्योंकि इसमें जो तार है ज़्यादा लगता है। तो ये आपको ध्यान रखना है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, सी भाषा में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प एक वैध कीवर्ड नहीं है? आपको बताना है कि जो आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं इनमें से जो सी लैंग्वेज है उसमें एक ऐसा कीवर्ड है जो कि उसमें एग्जिस्ट नहीं करता है, टाइप, ऑटो, ब्रेक या फिर इनम। तो बिल्कुल सही है, जो आपका टाइप है ये कोई भी कीवर्ड नहीं है सी लैंग्वेज में, टाइप डेफ होता है। क्या होता है? टाइप डेफ होता है, ना कि टाइप होता है। तो इस केस में जो आपका पहला ऑप्शन है ये आपका सही हो जाएगा। आपको यहाँ पर दो टर्म दिख रहा होगा, ऑटो और इनम और ब्रेक, ठीक है। तो ये आपके क्या हैं, ये आपके तीनों कीवर्ड हैं। इसके अलावा इंटीजर, फ्लोट, कैरेक्टर, ठीक है, ब्रेक हो गया आपका, फॉर हो गया, वाइल हो गया, do while हो गया, डू हो गया, ठीक है, एंड आपका एफ हो गया, एल्स हो गया, इनम, struct, union, ये आपके सारे के सारे कीवर्ड हैं। आपको मालूम होना चाहिए कि जो सी लैंग्वेज है इसमें टोटल 32 कीवर्ड होते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट एंड इस सेशन का लास्ट क्वेश्चन, सी भाषा के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही है या फिर कौन से कथन सही है? तो पहला दिया गया है पूरे एरे की बजाय एरे का एक हिस्सा फंक्शन में पास किया जा सकता है। बिल्कुल सही है, अगर आप चाहें तो फंक्शन में पूरे एरे को पास कर सकते हैं या फिर आप चाहें तो एरे का जो पहला एलिमेंट है उसे आप पास कर सकते हैं। देन इसके बाद दूसरा टर्म दिया गया है अंकीय एरे तत्वों को प्रारंभिक मान निर्दिष्ट नहीं किया जा सकते हैं यदि एरे को पॉइंटर वेरिएबल के रूप में परिभाषित किया गया हो। तो बिल्कुल सही है, पहला तो आपका सही हो जाएगा। दूसरे में कहा गया है ये कि जो भी आप लोग एलिमेंट क्रिएट करते हैं कैसे पॉइंटर वेरिएबल के लिए, तो उसमें क्या आप लोग प्रारंभिक मान स्टोर कर सकते हैं? तो ऐसा नहीं है, क्योंकि जो आपके पॉइंटर वेरिएबल होते हैं वो सिर्फ और सिर्फ किसी दूसरे वेरिएबल का जो एड्रेस होता है उसको होल्ड करते हैं, ना कि आपके द्वारा दी गई वैल्यू को। तो ये क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, यानी कि ये दोनों ही कथन सही हैं। तो इस केस में आपका रहेगा ऑप्शन नंबर सेकंड, दोनों एक और दो। सो गाइस, इस वीडियो में हम लोग सिर्फ और सिर्फ 10 क्वेश्चन को ही डिस्कस करते हैं। बचे हुए क्वेश्चन हम लोग अगले वीडियो में कवर करेंगे। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा है, आप चाहते हैं कि इस सीरीज़ को कंटिन्यू रखा जाए, तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अधिक से अधिक शेयर कीजिए ताकि और भी साथी हमारे साथ जुड़ सकें। सो गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। Thank you friends.